नमस्कार दोस्तों, मैं santosh डोगरा स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में। दोस्तों, आज हम हरे प्याज की हार्वेस्टिंग करेंगे और साथ साथ में कुछ इसके फ़ायदे के बारे में बात करेंगे। हरा प्याज दोस्तों ना ही सिर्फ स्वाद में अच्छा होता है, बल्कि इसमें पोषक तत्व भी भरपूर मात्रा में होता है। प्याज में दोस्तों सल्फ़र बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है और सल्फ़र की ज़्यादा मात्रा शरीर के लिए बहुत ज़रूरी होता है। हरा प्याज फाइबर का भी अच्छा स्रोत होता है। तो चलिए, जब इतने सारे गुणों से भरा हुआ हरा प्याज, तो क्यों ना इसकी खासियत सबको बताई जाए। तो दोस्तों, सबसे पहली खासियत ये होती है कि ये दिल के लिए बहुत अच्छा होता है। इस प्याज में सल्फ़र की मात्रा शरीर में बीपी को सही बनाए रखता है। हरा प्याज पाचन शक्ति में भी, भी सुधार करता है। हरा प्याज खाने से बहुत से रोगों से दूर रह सकते हैं। दोस्तों, ये जिसको ये गठिया और अस्थमा जिन लोगों को, तो हरे प्याज के सेवन से ज़्यादा से ज़्यादा मतलब हरा प्याज अगर सेवन करें तो वो भी ठीक हो सकते हैं। आँखों के लिए भी ये बहुत फ़ायदेमंद होता है। आजकल जैसे सर्दी में फ्लू होता है, कोल्ड होता है, नाक में पानी आने लगता है, उसके लिए ये हरा प्याज दोस्तों रामबाण बन के काम करता है। अगर आप हफ्ते में एक या दो बार इसकी सब्ज़ी बनाकर खाएंगे ना, तो आपको ये बीमार बीमारी जो है ये पूरे सीज़न में नहीं होगी। तो इसलिए मेरी सलाह ये है कि आप इस सब्ज़ी को बनाकर ज़रूर खाएं। जिन लोगों को एलर्जी है वो ना खाएं, तो सब्ज़ी बनाकर या फिर सलाद में ज़रूर लें। और इसकी दोस्तों चटनी भी बहुत अच्छी बनती है। तो मेरे को तो चटनी बहुत पसंद है। तो दोस्तों आप लोगों को भी ज़रूर इस्तेमाल करें। तो आज का वीडियो हम यहीं पे समाप्त करते हैं। Thank.